नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel Study4Goals में आपका स्वागत है। दोस्तों, झारखंड में मुख्य रूप से 32 जनजातियां निवास करती हैं। तो हमारा आज का टॉपिक रहेगा जनसंख्या की दृष्टि से झारखंड की दूसरी सबसे बड़ी जनजाति के ऊपर। वीडियो स्टार्ट करने से पहले देखते हैं आज का मोटिवेशनल लाइन। दोस्तों, विजेता वही है जिसने हार को भूल एक बार फिर से प्रयास किया। आपने Albert Einstein, Thomas Alva Edison जैसे लोगों का नाम तो सुना ही होगा। So don't be depress, be positive. तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। दोस्तों, हमारा आज का वीडियो उरांव जनजाति पे बेस्ड है। आज हम उरांव जनजाति के प्रमुख स्थल, पेशा, शौक, प्रचलन, परिवार, समाज, गोत्र, दोस्ती, विवाह, शिक्षा, संस्कार, धर्म, प्रशासनिक व्यवस्था, रीति रिवाज इत्यादि के बारे में विस्तृत रूप से पढ़ेंगे, जो JPSC JSSC exam point of view से इम्पोर्टेंट है। दोस्तों, उरांव झारखंड की एक महत्वपूर्ण जनजाति है। जनसंख्या के दृष्टि से उरांव जनजाति झारखंड की दूसरी सबसे बड़ी जनजाति है। ये मुख्य रूप से रांची, पलामू, लातेहार, हजारीबाग, सिंहभूम तथा संथाल परगना क्षेत्रों में पाए जाते हैं। उरांव भाषा एवं प्रजाति दोनों दृष्टि से द्रविड़ जाति से संबंधित हैं। उरांव का मुख्य पेशा कृषि है। कभी शिकार करना इनका पेशा हुआ करता था, पर अब यह पेशा शौक बनकर रह गई है। ये प्रतिवर्ष वैशाख में विशु सेंद्रा, फागुन में फागु सेंद्रा और वर्षा ऋतु के प्रारंभ में जेठ शिकार करते हैं। एक अनौपचारिक शिकार भी किया जाता है जो सुविधा एवं इच्छानुसार होता है, जिसे दौराहा कहते हैं। उरांव जनजाति में पसरी प्रथा भी प्रचलन में है, जिसके तहत लोग एक दूसरे के कृषि कार्य में सहयोग करते हैं। एक दूसरे की मदद में कोई किसी को हल बैल देता है तो कोई जोतने कोड़ने में सहायता करते हैं। मेहनत का विनिमय होता है, तुम मेरे कोई मदद करो, बदले में मुझसे कोई मदद लो। पहले इनमें पांचा पद्धति प्रचलन में खूब था। युवागिरी के धांगर महतो के माध्यम से युवकों की मदद मिल जाती थी, बदले में खाने को खाना और पीने को हड़िया दिया जाता था। पर अब नकदी रकम तय कर ली जाती है। घर दी जमाई की व्यवस्था भी मदद पाने के लिए ही की जाती है। एक शौकिया प्रथा है जिसमें कोई रहने खाने की व्यवस्था पर धांगर की तरह मजदूरी करता है। उरांव जनजाति का मूल एवं सबसे छोटी सामाजिक इकाई परिवार है। इनका परिवार पितृसत्तात्मक एवं पितृवंशीय होता है। उरांव कई टोटेमिक गोत्रों में बटे हैं जिन्हें किली कहा जाता है। बात करें इनके प्रमुख गोत्र की तो इनके प्रमुख गोत्र हैं तिर्की, कच्छप, मिंज, खलको, इक्का, खाखा, केरकेट्टा, लकड़ा, टोपो, कुजूर इत्यादि। इनमें अनेक प्रकार के विवाह देखने को मिलता है। अच्छा दोस्तों, एक बात याद रखें कि उरांव जो है वे समग्रामा विवाह के सिद्धांत को नहीं मानते हैं। इन्हें एकदम पसंद नहीं कि लड़का लड़की का विवाह एक ही गांव में हो। ये लोग आपस में कृत्रिम ढंग से नाता स्थापित करते हैं और सहिया का चुनाव करते हैं। इसे सहियारो कहते हैं। यह नाता बहुत ही स्ट्रांग एंड सिक्योर सुदृढ़ होता है।
सहिया चयन समारोह प्रत्येक तीन वर्ष में किया जाता है धनकटनी के बाद। गांव की कुंवारी लड़कियां आपस में गोई या करम डार आदि के रूप में मित्रता बनाती हैं और इसी प्रकार लड़कों में मित्रता का स्वरूप लार या संगी है। अच्छा, विवाह के बाद उनकी पत्नियां भी एक दूसरे को लारिन या संगिनी कहकर बुलाती है। उरांव जनजाति के सामाजिक व्यवस्था में युवागिरी, धुमकुड़िया एवं अखरा का महत्वपूर्ण स्थान है। दोस्तों, धुमकुड़िया एक साधारण घर होता है जहां अविवाहित युवक युवतियां रहते हैं। लड़के और लड़कियों के लिए अलग अलग धुमकुड़िया का प्रबंध होता है। लड़कों के धुमकुड़िया को जोक एरपा और लड़कियों के धुमकुड़िया को पेल एरपा कहते हैं। अच्छा, जोक एरपा को धांगर कुड़िया भी कहते हैं। दोस्तों, जोक एरपा के नियंत्रण और देखभाल के लिए किसी लड़के को मुखिया के रूप में नियुक्त कर दिया जाता है, जिसे महतो या धांगर महतो कहते हैं। तथा पेल एरपा की लड़कियों की देखभाल और उन पर नज़र रखने का दायित्व जो है वह किसी प्रौढ़ या विधवा महिला को सौंपा जाता है, जो बड़की धांगरीन कहलाती है। दोस्तों, आप धांगर महतो और बड़की धांगरीन को as a class prefect, monitor और ग्रुप लीडर के तौर पर भी विजुअलाइज कर सकते हैं। धुमकुड़िया में प्रवेश लगभग 10 से 11 वर्ष की उम्र में हो जाती है और विवाह के पूर्व तक इसके सदस्य रहते हैं। इनकी तीन श्रेणियां होती है। पहला है पूना जोखर, जो नए प्रवेश करते हैं। दूसरा है मान जोखर, तीन साल पुराने हो चुके, और तीसरा है कोहा जोखर। दोस्तों, धांगर महतो का एक सहायक होता है जो कोतवार कहलाता है। धुमकुड़िया में कठोर अनुशासन बनाए रखा जाता है तथा इसके अधिकारी प्रत्येक तीन वर्ष पर बदल दिए जाते हैं। इसके लिए एक सरल साधारण समारोह मुखिया हंडी होता है, जिसे हड़िया पानी भी कहा जाता है। धुमकुड़िया में प्रवेश तीन वर्ष में एक बार दिया जाता है तथा इसके लिए सुसंपन्न दीक्षा समारोह होता है। दोस्तों, धुमकुड़िया एक आर्थिक, सामाजिक, धार्मिक संगठन का पुरातन स्वरूप प्रस्तुत करता है। यह जनजातीय प्रशिक्षण केंद्र होता है, जहां एक सफल सामाजिक व्यक्ति बनने की दीक्षा दी जाती है। यहाँ अपने जनजातीय रीति रिवाज, परंपरा, लोकगीत, लोक नृत्य, लोक संस्कृति, आस्था, विश्वास आदि से परिचित कराते हुए व्यवहारिक ज्ञान दिया जाता है। दोस्तों, यह था उरांव जनजाति के सामाजिक व्यवस्था धुमकुड़िया युवागिरी का परिचय। अब हम जानेंगे अखरा के महत्व। दोस्तों, अखरा उरांव का एक महत्वपूर्ण सामाजिक सांस्कृतिक संस्था है। यह विराम स्थल है, प्रकृति का शरण स्थल है, जहां दिन भर की कड़ी मेहनत के बाद युवक युवतियां अपनी थकान मिटाते हैं, लाइक रेस्ट प्लेस। दोस्तों, हमने अब तक बात की है उरांव समाज का परिचय, स्थान, शौक, प्रथा, प्रचलन, व्यवस्था, परिवार, गोत्र, रिश्तेदार या दोस्त तथा सामाजिक व्यवस्था के बारे में। अब हम जानेंगे इनके धर्म के बारे में।
दोस्तों, उरांव जनजाति के लोग मिश्रित धर्म मानते हैं। इनका प्रमुख देवता धर्मेश हैं, जो सिंह बोगा या सूर्य का प्रतीक हैं, तथा धरती माता उनकी दंपति मानी जाती है। Means that they are like couple. अन्य देवी देवताओं में मारांग बुरु, पहाड़ देवता, ठाकुर देव, ग्राम देवता, डीहवार, सीमान देवता, पूर्व जातमा, कुल देवता आदि हैं। दोस्तों, इनका धर्म प्रधान व पुजारी पाहन होता है तथा इनका मुख्य पूजा स्थल सरना होता है। दोस्तों, इनके पूर्वजों की आत्मा शासन में निवास करती है। वर्ष में एक बार प्रायः जनवरी में हंडबोरा संस्कार होता है, जिसमें वर्ष भर में मरे गोत्र के सभी लोगों की हड्डी गोत्र खुंदी यानी नदी में निक्षेपित की जाती है। ऐसा मानना है कि हंडबोरा के बाद उनकी आत्माएं पूर्वजों की आत्माओं से जा मिलती है और आत्माओं की इस मिलन को कोहा बेंजा कहते हैं। दोस्तों, उरांव के मुख्य पर्व सरहुल, कर्मा, जितिया, नावाखानी, फागू जतरा आदि हैं तथा सेवा विवाह, गोलट विवाह, आयोजित विवाह, विधवा विवाह आदि का भी प्रचलन है। दोस्तों, उरांव जनजाति की राजनीतिक एवं प्रशासनिक व्यवस्था बहुत सुदृढ़ है, मतलब कि स्ट्रांग है। सर्वप्रथम जब इनका आगमन छोटा नागपुर क्षेत्र में हुआ तो उन्होंने जंगलों को साफ करके कृषि कार्य प्रारंभ किया। सबसे पहले आकर बसने वाले एवं कृषि कार्य करने वाले उरांव भूइयर कहलाए तथा इनकी भूमि भूइयरी भूमि कहलाई। इनके द्वारा बसाया गया गांव भूइयर गांव कहलाया। बाद में आने वाले उरांव रैयत या जेठ रैयत कहलाएं। दोस्तों, शुरू में गांव का प्रबंधन एवं संचालन तथा धार्मिक कार्यों का संपादन पाहन करता था। बाद में गांव का प्रशासनिक एवं न्यायिक कार्य करने वाला महतो कहलाया तथा पाहन केवल धार्मिक कार्यों को ही संपन्न करने लगा। दोस्तों, उरांव की आबादी बढ़ने के साथ साथ इनके ग्रामों की संख्या भी बढ़ने लगी, जिससे अनेक प्रकार की समस्याएं उत्पन्न होने लगी। प्राकृतिक समस्याओं के साथ साथ समाज में अनेक प्रकार के विवाद उत्पन्न होने लगे। इन समस्याओं के समाधान हेतु सात, बारह, इक्कीस या बाईस गांव को मिलाकर पड़हा पंचायत का गठन किया गया, जिसके प्रधान को पड़हा राजा कहा गया। पड़हा पंचायत द्वारा एक से अधिक गांव के बीच उत्पन्न समस्याओं का समाधान किया जाता है। संपत्ति का बंटवारा, विवाह संबंधी विवाद, यौन अपराध, चोरी आदि से संबंधित मामले ग्रामीण स्तर पर या पड़हा पंचायत में सुलझाए जाते हैं। दोस्तों, जनरली पंचायत की बैठकी अखरा में होती है, जहां लोकतांत्रिक ढंग से विवादों का निपटारा किया जाता है। अपराध सिद्ध होने पर जुर्माना, शारीरिक दंड या जाति बहिष्कार की सजा का प्रावधान है। जाति बहिष्कार एवं पुनर्प्रवेश का निर्णय केवल पड़हा पंचायत द्वारा ही दिया जाता है। जुर्माने की राशि को पूजा पाठ एवं अन्य कल्याणकारी कार्यों पर व्यय किया जाता है।
दोस्तों, वर्तमान समय में झारखंड में उरांव जनजाति को सबसे अधिक शिक्षित जनजाति माना जाता है। ये सामाजिक तथा राजनीतिक रूप से सबसे अधिक जागरूक एवं अपने पारंपरिक रीति रिवाजों के प्रति सचेत हैं। पंचायती राज व्यवस्था लागू होने पर भी इनकी पारंपरिक संस्थाएं काफ़ी सक्रिय हैं। इनकी परंपरा महान है। अंततः दोस्तों, मैं सुभाष वर्मा आशा करता हूं कि आपको यह जानकारी यूजफुल लगी हो। अगर आपने इस वीडियो में कुछ पाया है तो इस वीडियो को कम से कम पाँच लोगों के साथ साझा करें तथा मुझे और मेरे टीम Study4Goals को सपोर्ट देने वास्ते इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट कर बताएं नेक्स्ट वीडियो में किस जनजाति के ऊपर वीडियो चाहिए। धन्यवाद। सी यू.